नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमें अपनी सरसों की फसल में पहला पानी कब देना है, क्योंकि पहला पानी कहीं ना कहीं आपकी फसल में बहुत ज़्यादा मैटर करता है कि आप अपनी फसल से कितनी पैदावार ले पाओगे। सरसों की फसल में पहला पानी कहीं ना कहीं आपकी पैदावार की नींव है और आप अपनी सरसों की फसल में पहला पानी लगाने में गलती करते हो तो आपको कहीं ना कहीं निश्चित ही पैदावार कम मिलेगी। अक्सर हमारे किसानों के बीच काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन रहता है कि हमें अपनी सरसों की फसल में पहला पानी कब देना है। बहुत से किसानों का कहना है कि पच्चीस दिन पर पहला पानी देना चाहिए, तीस दिन पे देना चाहिए। कई सारे किसानों का ये भी मानना है कि आप अपनी सरसों की फसल में पहला पानी चालीस दिन पर दें। अब यहाँ पर बात अपनी अपनी जगह सारे किसानों की ठीक है, लेकिन इसके लिए भी कई सारी कंडीशन है। तो कौन सी कंडीशन में आप पच्चीस दिन पर पानी लगाओगे और कौन सी कंडीशन पर तीस या चालीस दिन पर आपको पहला पानी देना है, तो इस वीडियो में आज हम बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करेंगे। इससे पहले अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इसके साथ ही हमारे वीडियो को शेयर भी किया करो, जिससे अन्य किसानों के पास भी ये जानकारी पहुँच पाए। लौटते हैं अपनी टॉपिक पर। अब यहाँ पर कई सारे किसानों का मानना है कि हमें अपनी सरसों की फसल में पच्चीस से तीस दिन पर पहला पानी दे देना है। अगर आप अपनी सरसों की फसल में पच्चीस से तीस दिन पर पहला पानी दोगे तो कहीं ना कहीं फसल की ग्रोथ रुक जाती है, आपकी फसल पीली पड़ने लगती है और फुटाव भी अच्छे से नहीं हो पाता है, क्योंकि यही सबसे राइट टाइम होता है जड़ों के विकास का, कल्लों के फुटाव का और पौधों के बढ़वार का। अगर इस समय पर हम गलती से भी अगर जल्दी पानी दे देते हैं तो हमें नुकसान ही उठाना पड़ता है। अब कौन सी कंडीशन में पच्चीस से तीस दिन पर पानी लगाना है? अगर आपकी खेत की मिट्टी रेतीली मिट्टी है या हल्की मिट्टी है तो ऐसी मिट्टी में पानी को रोक कर रखने की क्षमता बहुत कम होती है, तो आप ऐसी कंडीशन में आप पच्चीस से तीस दिन पर पानी लगा सकते हो। इसके अलावा भी आप अपनी फसल में देख सकते हो कि आपकी फसल दिन में मुरझा तो नहीं रही है। अगर आपकी सरसों की फसल हल्की मिट्टी या रेतीली मिट्टी में है तो यहाँ पर आप पहला पानी पच्चीस से तीस दिन पर दे सकते हो। यहाँ पर कई सारे किसान अपनी जगह ठीक हैं जो बोलते हैं पच्चीस से तीस दिन पर हमें पहला पानी दे देना है, तो उनकी खेत की मिट्टी हल्की मिट्टी या रेतीली मिट्टी होती है, तो इस वजह से वो बोलते हैं कि आपको पहला पानी पच्चीस से तीस दिन पर दे देना है। अब यहाँ पर कृषि वैज्ञानिकों के अनुसार आपको अपनी सरसों की फसल में पहला पानी तीस से पैंतीस दिन पर देना है। अगर पानी को आप ज़्यादा लेट भी करते हो तो आपकी फसल काली पड़ने लगती है। इसके अलावा आपकी सरसों की फसल में जो टहनियों का विकास हो रहा होता है वो भी कहीं ना कहीं रुक जाता है, साथ ही ग्रोथ भी रुक जाती है। अब यहाँ पर कई सारे किसान बोलेंगे हम अपने खेतों में पानी तीस से चालीस दिन पर देते हैं, हमारी फसल की पैदावार भी अच्छी होती है, साथ ही ग्रोथ भी अच्छी हो रही होती है। तो यहाँ पर वो भी किसान अपनी जगह ठीक है। अगर आपकी खेत की मिट्टी भारी मिट्टी, चिकनी या दोमट मिट्टी है तो आप पहला पानी को थोड़ा लेट दे सकते हो। लेट का मतलब तीस से चालीस दिन के बीच में आप पानी दे सकते हो, क्योंकि ऐसी मिट्टी में पानी को रोक के रखने की क्षमता काफ़ी ज़्यादा होती है। बस आपको ध्यान रखना है आपकी खेत की मिट्टी कैसी है। आप अपनी फसल को भी देख सकते हो आपकी फसल कैसी चल रही है, आपकी फसल का फुटाव अच्छा हो रहा है, टहनियों का विकास भी अच्छा हो रहा है, और फसल भी अच्छी खासी ग्रोथ पकड़ रही है, तो आप पानी को थोड़ा लेट कर सकते हो। और आप देख सकते हो अगर आपकी फसल दिन में मुरझा रही है और शाम को वापस ठीक हो जाती है, तो ऐसी कंडीशन में आप पानी को दो चार दिन लेट कर सकते हो और दो चार दिन के बाद आप पानी लगा सकते हो। इसके अलावा भी कई और तरीके हैं आपकी सरसों की फसल में पहले पानी लगाने के। आपकी सरसों की फसल में एक से दो परसेंट अगर फूल आ रहे हैं तो आप उस समय पानी दे सकते हो। हालांकि ये तरीका बहुत ज़्यादा अच्छा तरीका नहीं है, क्योंकि आपको नहीं पता होता है आपकी खेत की मिट्टी कैसी है। अगर आपकी हल्की मिट्टी हुई और आपने उस समय एक से दो परसेंट फूल का इंतजार किया तो आपका नुकसान ही हो सकता है। यहाँ पर आप सीधे सीधे मान लो अगर आपकी खेत की मिट्टी हल्की मिट्टी है तो आप ऐसी कंडीशन में आप 20 से 30 दिन के बीच कभी भी पानी लगा सकते हो। और अगर आपके खेत की मिट्टी भारी मिट्टी है तो 30 से 40 दिन के बीच में आप कभी भी पानी लगा सकते हो, क्योंकि कई सारे किसान दिमाग पर जोर नहीं लगाना चाहते हैं और चीज़ों को अच्छे से नहीं समझना चाहते हैं, तो वो इस तरीके से अपनी सरसों की फसल में पहला पानी दे सकते हैं। इसके अलावा आप अपनी सरसों की फसल में ध्यान रखें कि अगर आप अपनी सरसों की फसल में जल्दी पानी देते हो फिर भी जड़ों का अच्छे से विकास नहीं हो पाता है, और अगर आप पानी को देने में थोड़ा लेट करते हो फिर भी अच्छे से जड़ों का विकास नहीं हो पाता है। सरसों की फसल में पहला पानी सही समय पर देना बहुत ज़रूरी है। अगर आप अपनी सरसों की फसल में पानी देने में थोड़ा ऊपर नीचे करते हो तो कहीं ना कहीं आपकी पैदावार ही कम होती है। तो दोस्तों मेरे ख्याल से आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा अपनी सरसों की फसल में पहला पानी कब देना है। वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक करिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय किसान।